Welcome students. In the last class we talked about class Aves, general characters of Aves. जो मेन कैरेक्टर्स हैं एक बार ब्रीफली हम उन्हें रिवाइज कर लें। क्लास एवीज़ में सारी बर्ड्स आती हैं और बर्ड्स के दो इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं। एक उनमें फेदर्स प्रेजेंट होते हैं और दूसरा उनमें जो फोर लिम्स हैं they are modified into wings. तो most of the birds are flying birds, लेकिन कुछ फ्लाइटलेस बर्ड्स भी होती है। हक्सले ने एक स्टेटमेंट दिया कि birds are glorified reptiles, means जो रेप्टाइल्स थे उनमें कुछ एडवांसमेंट हुआ, कुछ नए कैरेक्टर्स आए, कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ, like they become warm blooded, four limbs wings में मॉडिफाई हुए, फेदर्स आ गए, बी एम आर हाई हुई, ब्लड रिच इन न्यूट्रिएंट्स, थोड़े एक्टिव हो गए, अपना बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल कर पाए, दे आर थर्मोरेगुलेटर्स, और इस तरह से रेप्टिलिया से बर्ड्स का इवोल्यूशन हुआ। तो बर्ड्स में कई रेप्टिलियन कैरेक्टर भी हमें दिखाई देते हैं और यही रीज़न है हक्सले ने कहा कि birds are glorified reptiles. Body इनकी हेड, नेक, ट्रंक और टेल चार पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। आपको लगता होगा कि बर्ड्स के टेल कहाँ होती है, लेकिन टेल छोटा एनस के बाद उनमें थोड़ा सा पार्ट होता है, that is their tail. Fore limb जैसा कि मैं अभी दो बार बोल चुका हूँ, मॉडिफाइड इनटू विंग्स, और hind limbs are also modified for various purposes like walking, swimming, clasping the branches, tree branches जिसे पर्चिंग भी कहते हैं, वेडिंग एटसेट्रा। स्किन इनकी ड्राई है, नॉन ग्लैंडुलर है, लेकिन हाँ एक ग्लैंड बॉडी पर टेल के पास में डेफिनेटली होती है, याद रखना ही है हमें, जिसे हम ऑयल ग्लैंड या प्रीन ग्लैंड कहते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये याद रखना है कि they have two additional chamber, crop और गिजर्ड। क्रॉप में फूड स्टोर रहेगा और गिजर्ड में उस फूड की ग्राइंडिंग करते हैं with the help of some stones, pebbles जो वो निगल लेते हैं at the time of feeding, उसके साथ कुछ ये भी खा लेते हैं। हाँ, they also have cloaca. Pigeon milk के बारे में भी बताया कि पिजन फैमिली के कुछ बर्ड्स जो होती है उनमें इस तरह से उनके क्रॉप से एक लिक्विड निकलता है जिसे हम पिजन मिल्क कहते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेशन उनमें लंग्स से होता है। Apart from lungs they have some air sacs which are also connected to lungs and supplement the respiration. Blood vascular system में कंप्लीटली डिवाइडेड फोर चैम्बर्ड हार्ट है, सिर्फ राइट एओर्टिक आर्च होती है, आरबीसी ओवल एंड न्यूक्लिएटेड है। स्केलेटल सिस्टम में कई सारे कैरेक्टरिस्टिक फीचर मैंने आपको बर्ड्स में बताए कि एक तो इनका जो एंडोस्केलेटन है वो फुल्ली ऑसिफाइड है, मीन्स पूरा का पूरा बोन्स से बना हुआ है। दूसरा इनकी जो बोन्स होती है वो न्यूमेटिक बोन्स है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। छोटी-छोटी कैविटीज़ होती है उनकी बोन में और लाइट वेट हो जाती है उससे बोन्स, ये भी एक तरह का फ्लाइट अडेप्टेशन है। स्कल में एक ही ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल है तो मोनोकॉन्डाइलिक हो गया। वर्टिब्रे इनकी हिट्रोसिलस है, सेंट्रम का शेप जो है वो सैडल शेप है।
कुछ मॉडिफिकेशंस इनके स्केलेटल सिस्टम में मैंने आपको बताया कि जो इनका वर्टिब्रल कॉलम है उसमें सिनसैक्रम आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कुछ वर्टिब्रे आपस में फ्यूज होकर सिनसैक्रम बनाती है, कॉडल रीजन की वर्टिब्रे फ्यूज होकर पाइगो स्टाइल बनाती है, और जब ये लैंड करते हैं तो वर्टिब्रल कॉलम को शॉक नहीं लगता है और ये टूटती नहीं है। ये मैंने आपको पार्ट बताए थे कि हमारा जो वर्टिब्रल कॉलम होता है उसे हम कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। नेक वाले रीजन में सर्वाइकल वर्टिब्रे होते हैं, उसको सर्वाइकल रीजन कहते हैं, thoracic region, lumbar region, sacral region और कॉडल रीजन। ये ह्यूमन स्केलेटन। इनके स्केलेटल सिस्टम में जो पॉइंट मैंने आपको एक बड़ा इंपॉर्टेंट बताया and that was about there. ये आप देखिए यहाँ पर उनके स्टर्नम पे एक ब्रॉड ब्लेड लाइक एक स्ट्रक्चर होता है, एक शीट होती है जिसे हम कील कहते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। यहाँ पर इनके फ्लाइट मसल्स आकर जुड़ते हैं, तो जितनी भी फ्लाइंग बर्ड्स हैं उड़ सकती है, उड़ती है, उनमें स्टर्नम कील्ड होता है। जो फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं उनमें स्टर्नम में कील नहीं होता है। रिब्स के लिए मैंने आपको बताया कि देयर रिब्स आर बाईफिड, यानी कि ये यहाँ पे दो इस तरह के उनमें प्रोसेस होते हैं और एक इनमें अनसिनेट प्रोसेस और होता है। फर्कुला भी बताया मैंने आपको कि इनकी जो क्लेविकल है वो एक फोर्सेप जैसा वी शेप एक बना, स्ट्रक्चर बनाती है जिसे हम फर्कुला कहते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम में किडनी इनकी मेटानेफ्रिक है, नाइट्रोजनस वेस्ट हमेशा यूरिक एसिड होगा। और जो मराइन बर्ड्स होती है उनके नाइट्रोजनस वेस्ट को हम गुआनो कहते हैं, which is rich in nitrogen and phosphorus. Nervous system में क्योंकि नेक है तो they have twelve pairs of cranial nerves और एक इनका सेरेबेलम जो है वो वेल डेवलप्ड होता है। रीजन, रीज़न क्योंकि इनको उड़ना होता है तो उड़ते समय बैलेंसिंग की रिक्वायरमेंट रहती है, इसलिए their cerebellum is well develop, क्योंकि ब्रेन का सेरेबेलम ही वो पार्ट है जो बैलेंसिंग का काम करता है। आइज़ में मैंने आपको बताया कि इनका एक कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है, पेक्टन, उसकी वजह से इनका विज़न जो है वो बड़ा ही शार्प और एक्यूट विजन होता है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कई पॉइंट्स एक्सप्लेन किए, यूनिसेक्सुअल होते हैं, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट है, अंडे देते हैं, ओविपेरस होते हैं और अंडों के ऊपर शेल होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, डेवलपमेंट इनका डायरेक्ट है, कोई लार्वल स्टेज नहीं होगी, इनमें कॉपुलेटरी ऑर्गन नहीं होता है, पेनिस नहीं है। ओवरी भी इनमें एक ही फंक्शनल होती है, दूसरी वेस्टिजियल है, लेफ्ट ओवरी फंक्शनल होती है। आपको याद रखने के लिए ट्रिक बता देता हूँ, राइट तो एओर्टिक आर्च होती है और लेफ्ट ओवरी होती है, है ना, दोनों, क्योंकि इनके पास दोनों एओर्टिक आर्च नहीं है तो कौन सी है, राइट है, और राइट की ऑपोजिट लेफ्ट ओवरी इनके पास फंक्शनल होती है, राइट ओवरी नॉन फंक्शनल होती है। फाइन, तो इस तरह से इनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ हमने जनरल कैरेक्टर सारे कंप्लीट किए और अब हम इनके एग्जाम्पल के बारे में बात कर लेते हैं। Examples of birds.
class Aves. तो कुछ बर्ड्स हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल मैं आपको नहीं दूंगा, जो इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं वो हमें थोड़े से याद करने पड़ेंगे। सबसे पहला ले लेते हैं हम आर्कियो, आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स बच्चों, ये जो बर्ड है ये बेसिकली अब एग्जिस्ट नहीं करती है, ये एक्सटिंक्ट बर्ड है आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियो का आपको मतलब समझ में आ ही गया होगा, पुरानी है ना, archaeological survey of India. Archaeology किसको कहते हैं? जो पुराने मॉन्यूमेंट्स होते हैं उनकी स्टडी को हम आर्कियोलॉजी कहते हैं। सिमिलरली आर्कियो का मतलब ही होता है पुराना, बहुत पुराना, है ना। तो आर्कियो का मतलब हो गया पुराना। और ये जो कहीं पर भी ये वर्ड आए ना, पटेरा, इसका मतलब होता है विंग्स। तो ये क्योंकि बहुत पुरानी बर्ड्स थी इसलिए इसे हमने नाम दिया आर्कियोप्टेरिक्स। ये बच्चों बेसिकली लिजर्ड जैसी दिखती थी और इसी से हमें इसका हमें एक फॉसिल मिला है। इसको पहले तो लिख लें इसको कि लिजर्ड लाइक बर्ड है ये, लिजर्ड लाइक बर्ड होती है ये, है ना। होती क्या, अब तो एग्जिस्ट नहीं करती है, एक्सटिंक्ट हो गई है ये। हमें कैसे पता चला कि ऐसी कोई बर्ड हुआ करती थी? तो इसका फॉसिल मिला है हमें जर्मनी में। जर्मनी में एक प्लेस है, आ, उस जगह का नाम है बवेरिया, और वहाँ पर इसका फॉसिल हमें मिला। और इसके फॉसिल की डिस्कवरी करने वाला जो साइंटिस्ट है वो है एंड्रियास वेगनर। एंड्रियास वेगनर ये उस साइंटिस्ट का नाम है जिसने इसके फॉसिल की डिस्कवरी करी। मेरे पास इसका फोटोग्राफ है, मैंने आप लोगों के लिए इसको फाइंड आउट किया। तो इस तरह का हमको ये उसका फॉसिल मिला है, देखिए आप। और बाद में हमने इसको रिकंस्ट्रक्ट भी किया कि ये, ये तो पूरा उसका फॉसिल है। यहाँ अगर आप देखें तो ये इस एरिया में इनके इसके विंग्स रहे होंगे और ये पूरा इस तरह से ये इसकी बोन्स कुछ दिखाई दे रही है। और हमारे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने फिर इसको रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करी कि एग्जैक्टली ये कैसा दिखता रहा होगा। तो ये इस तरह का बर्ड जो है उस समय रहा है। इसे हमने रेप्टिलिया और एविस के बीच में कनेक्टिंग लिंक माना है। आर्कियोप्टेरिक्स को हमने आर्कियोप्टेरिक्स को कनेक्टिंग लिंक माना है हमने बिटवीन रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स, यानी कि एवीज के बीच में हमने इसको कनेक्टिंग लिंक माना है। इसको क्योंकि इसके बॉडी में जो फोर लिम्स हैं वो विंग्स में मॉडिफाई हो गए और बॉडी के ऊपर फेदर्स प्रेजेंट है, पर्टिकुलरली फेदर्स प्रेजेंट है, ऑन that characteristic feature हमने इसको, अ, एवीज में इंक्लूड किया है। अदरवाइज कई डायनासोर्स भी ऐसे थे जो उड़ सकते हैं, उड़ते रहे थे, लेकिन हमने उन डायनासोर्स को इधर नहीं लाए क्योंकि उनकी बॉडी पर फेदर्स नहीं है। इसको क्लास एवीज में इंक्लूड करने का रीज़न ये था कि इसकी बॉडी के ऊपर फेदर्स प्रेजेंट थे और फेदर्स प्रेजेंट होना एक इम्पोर्टेंट, कोई भी ऐसी बर्ड नहीं है जिसके उप-, जिसके ऊपर फेदर नहीं हो, यानी कि बर्ड्स का यूनिक फीचर अगर आपसे कोई पूछे तो बर्ड्स का यूनिक फीचर हो जाएगा presence of feathers on the body. हाँ, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हमें इस एनिमल के ऊपर इस कई तरह के कैरेक्टर्स हमें मिले और हम उन कैरेक्टर्स को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एवियन कैरेक्टर्स कि कौन-कौन से कैरेक्टर इसमें बर्ड्स वाले रहे हैं, क्योंकि हमने कनेक्टिंग लिंक बोला है तो इसमें दोनों के ही कैरेक्टर्स होंगे, रेप्टाइल्स के भी कैरेक्टर्स होंगे और एवियन कैरेक्टर्स भी होंगे। तो दोनों ही तरह के कैरेक्टर्स मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करूंगा। रेप्टिलियन कैरेक्टर्स भी हैं इसमें। अब पहले तो बात करें कि एवियन कैरेक्टर कौन सा है, तो एवियन कैरेक्टर में जैसा कि सबसे इम्पोर्टेंट बनेगा वो होगा प्रेजेंस ऑफ फेदर्स। फाइन। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये हो जाएगा कि उड़ सकता है ये बर्ड, उड़, उड़ता रहा होगा, तो इसके जो फोर लिम्स हैं they are modified into wings. तो ये भी एवियन कैरेक्टर हो गया, सभी बर्ड्स में फोर लिम्स विंग्स में मॉडिफाई हो जाते हैं। और तीसरा जो कैरेक्टर इसमें है कि जो जॉज रहे हैं they also modified into beak. Fine. तो all these three are the avian character और इस बेसिस पर हमने इसको बर्ड्स में इंक्लूड किया। लेकिन हमें कैसे पता लगा कि ये कनेक्टिंग लिंक है, रेप्टिलिया से इवॉल्व हुआ है, तो इसमें कुछ रेप्टिलियन कैरेक्टरिस्टिक फीचर भी थे। जैसे हम बात करें कि इसके पास बीक रही, लेकिन उस बीक के अंदर टीथ प्रेजेंट थे। तो अब किसी भी बर्ड की बीक में टीथ नहीं होते हैं, रेप्टिलिया का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है टीथ का प्रेजेंट है, तो teeth present in the beak, teeth present in the beak, एक ये कैरेक्टरिस्टिक हो गया। दूसरा बर्ड्स है तो स्टर्नम पर कील होनी चाहिए, इनमें कील एब्सेंट है। तो ये अर्ली बर्ड्स रही रही थी और इनमें स्टर्नम में कील का इवोल्यूशन तब तक नहीं हुआ है। और इवन देखिए फोर लिम्स जो हैं वो इनके विंग्स में मॉडिफाई हो गए, लेकिन उनके जो फोर लिम्स हैं वहाँ पर तो आप, अगर आप इसका फॉसिल को ध्यान से देखें, जैसे ये यहाँ हमको दिखाई दे रहा है, आप देखिए ये इस एरिया को देखो, इनकी फिंगर्स दिखाई दे रही है। तो क्या आज की तारीख में किसी भी बर्ड के पास इस तरह की फिंगर्स हैं? नहीं है ना बच्चों। तो इससे क्या कंक्लूजन निकलता है? इससे ये कंक्लूजन निकल रहा है presence of finger was the characteristic feature of reptiles. तो रेप्टिलिया से जब बर्ड्स का इवोल्यूशन हुआ तो बीच में एक ऐसी स्टेज भी आई जब फोर लिम्स जो हैं वो विंग्स में मॉडिफाई हो गए, लेकिन फिंगर्स कंप्लीटली डिसअपियर नहीं हुई। तो presence of finger was a reptilian characteristic feature. तो यहाँ हम लिखें that they have three three clawed finger, उनके ऊपर क्लॉज भी प्रेजेंट रहे फिंगर्स। तो ये एक रेप्टिलियन कैरेक्टर हो गया। दूसरा देखो, बर्ड्स में टेल होती है लेकिन लंबी टेल नहीं है इनकी। देखो ये काफ़ी लंबी यहाँ पर इस तरह की टेल रही है और that is again characteristic feature of rept. Tail किस में होती है? रेप्टिलिया में होती है। तो प्रेजेंस ऑफ टेल ये रेप्टिलियन कैरेक्टर हो गया। तो इस तरह से इनके पास दोनों ही तरह के कैरेक्टरिस्टिक प्रेजेंट थे, एवियन कैरेक्टर्स भी हैं और इनमें रेप्टिलियन कैरेक्टरिस्टिक्स भी प्रेजेंट हैं। फाइन, एक बार रिपीट करें, मेन एवियन कैरेक्टर कौन से हैं? Presence of feathers, four limbs modified into wings और जॉज जो है वो बीक में मॉडिफाई हो गई। ये तो हो गए एवियन कैरेक्टर। अब रेप्टिलियन कैरेक्टर क्या रहे? कील नहीं है भैया, और जो विंग्स हैं उनके ऊपर अभी भी फिंगर्स प्रेजेंट है, इसके अलावा टेल प्रेजेंट है बॉडी में, और जो बीक बनी है उस बीक में टीथ प्रेजेंट है। तो these all are characteristic feature of reptiles. तो ये एक ऐसा फॉसिल हमें मिला जिसमें दोनों ही तरह के कैरेक्टरिस्टिक फीचर थे। फाइन, तो पहला ही एग्जाम्पल है, थोड़ा डिटेल में स्टडी कर लिया, लेकिन करना पड़ता है क्योंकि इस पर तो बहुत बार क्वेश्चन आते हैं। क्या नाम है इस बर्ड का बच्चों? Archaeopteryx. The name of the bird is Archaeopteryx. और अभी तो एक्सटिंक्ट एग्जिस्ट नहीं करती है, एक्सटिंक्ट हो गई है, और हमें इसके कई सारे फॉसिल्स पहले मिल चुके हैं। <clears throat> Now come to the second example. और सेकंड एग्जाम्पल जो हम ले रहे हैं वो आपकी बड़ी ही फेमस एक बर्ड है, एक्वेटिक बर्ड, समुद्र में रहती है। जरा गैस करो किसके बारे में बात कर रहा हूँ मैं। I am talking about penguin, है ना। साइंटिफिक नेम है उसका एप्टिनोडाइटिस। ये बच्चों जैसा कि आपको पता है मराइन बर्ड है, एक्वेटिक बर्ड, एंटार्क्टिका पर रहती है ये, तो एक्वेटिक बर्ड ऑफ एंटार्क्टिका कहते हैं हम इसे, एक्वेटिक बर्ड ऑफ एंट। इसमें जो फोर लिम्स है बच्चों वो विंग्स में मॉडिफाई नहीं होते हैं, बल्कि पानी में तैरने के लिए दे, they have flippers. और जो हाइंड लिम्स हैं वो इनके वेब्ड हो जाएँगे। वेब्ड मैंने आपको समझाया, फिंगर्स के बीच में स्किन का एक लेयर होती है जिससे वेब जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है। मैंने पहले ये बता रखा है आपको, देखिए वेब्ड दे कहाँ गया, जो डक्स वगैरह में भी होता है उसी तरह से ये मैंने यहाँ बताया था। तो इस तरह से इनकी हाइंड लिम्स जो हैं दे आर वेब्ड, ये इनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। और इनका जो स्टर्नम है उसमें भी कील की रिक्वायरमेंट नहीं है। स्टर्नम में क्यों नहीं है? क्योंकि जब ये उड़ते ही नहीं है तो फ्लाइट मसल्स इतने ज़्यादा डेवलप नहीं है, तो स्टर्नम इज़ विदाउट कील। बॉडी पर फेदर्स डेफिनेटली होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया। इनको तो और ज़्यादा ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है फेदर्स की, क्योंकि feathers keep the body warm. तो ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया हमारे पास एप्टिनोडाइटिस यानी penguin. Then come to the third example. और थर्ड एग्जाम्पल जो मैं ले रहा हूँ वो पहले ऐसा करते हैं, हम फ्लाइटलेस बर्ड्स के बारे में बात करें तो एक एग्जाम्पल लिया मैंने स्ट्रूथियो। ये बच्चों ऑस्ट्रिच जो होता है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, अफ्रीकन ऑस्ट्रिच। अफ्रीका में जो ऑस्ट्रिच मिलता है, इसे हम काफ़ी बड़ी साइज़ का बर्ड है ये, और इसे हम कैमल बर्ड भी कहते हैं। बेसिकली ये लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है, इससे बड़ी कोई बर्ड लिविंग नहीं है। हाँ, पहले फॉसिल तो मिले हैं, लेकिन अभी प्रेजेंटली कोई भी इससे बड़ा बर्ड नहीं है। तो ये लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है और फ्लाइटलेस बर्ड है। ध्यान रखना, मैं ये जो बता रहा हूँ आपको एक बार तीन चार एग्जाम्पल पहले फ्लाइटलेस बर्ड के बताऊंगा सारे। इसमें क्योंकि ये नहीं उड़ता है तो इसमें यूरिनरी ब्लैडर भी प्रेजेंट है, इसके अलावा इसमें पेनिस भी प्रेजेंट है। और मैंने जब आपको कैरेक्टर्स बताए उस समय ये बात समझाया है, एक्सप्लेन किया है कि absence of urinary bladder and absence of penis, उससे क्या होगा। जैसे ओवरी भी एक एब्सेंट है, तो इन फीचर्स से क्या होता है, इससे बॉडी का जो मास है वो थोड़ा रिड्यूस हो जाता है और उससे उड़ने में हेल्प मिलती है। ज़्यादा हैवी अगर कोई एनिमल होगा तो उड़ना भी उसके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। अब क्योंकि ये बर्ड तो उड़ती ही नहीं है, फ्लाइटलेस बर्ड है, तो इसमें यूरिनरी ब्लैडर और पेनिस प्रेजेंट होगा। और अगर आपसे पूछे कि इनके स्टर्नम में कील होगा कि नहीं होगा, तो कॉमन सेंस से आप जवाब दे सकते हैं कि इनके स्टर्नम में कील एब्सेंट होगा, रिक्वायरमेंट नहीं है। तो एग्जाम्पल क्या लिया बच्चों हमने, स्ट्रूथियो, अफ्रीकन ऑस्ट्रिच। और क्या कहते हैं इसको, कैमल बर्ड, क्योंकि लंबी लंबी इसकी लेग्स होती है, अफ्रीका में मिलता है ये, इसको हमने कैमल बर्ड भी कहते हैं। आपको पता होगा इसका जो एग होता है वो लार्जेस्ट एग इसी का है।
एक ही अंडा अगर आपको कहीं मिल जाए इसका एग, तो सात या आठ लोगों के लिए ऑमलेट एक साथ बन सकता है और इतना बढ़िया हैवी ऑमलेट बनता है कि पेट भी भर जाता है उसी से। तो इतना बड़ा इनका एग है और इनका जो एग है it is a largest cell, क्योंकि जब ये एग ले करेंगे तो उस अंडे में what is what is egg, basically fertilized egg है, और एग होता क्या है, सिंगल सेल ही तो है वो, तो वो लार्जेस्ट सेल का एग्जाम्पल भी है अफ्रीकन ऑस्ट्रिच का जो एग होता है। तो ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको। एक और एग्जाम्पल बिल्कुल इसी के जैसा दिखाई देता है, रिया, लेकिन ये अमेरिका में मिलता है, तो इसे हम अमेरिकन ऑस्ट्रिच के नाम से जानते हैं। फीचर्स इसके सब स्ट्रुथियो जैसे ही होंगे, अफ्रीकन ऑस्ट्रिच जैसे ही होंगे, साइज इसका थोड़ा स्मॉल हो जाएगा। Then there is another bird, बड़ी फेमस है, एप्टेरिक्स। ये आपका कीवी हो गया, न्यूजीलैंड में मिलता है, न्यूजीलैंड का नेशनल बर्ड है ये एप्टेरिक्स कीवी। सुना ही होगा आपने, जब न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हमारे यहाँ आते हैं तो हम उनको यही बोलते हैं कीवीज आ गए हैं हमारे यहाँ खेलने के लिए। तो ये हो गया एप्टेरिक्स। और ये बच्चों आपका कीवी जो होता है ये स्मॉलेस्ट फ्लाइटलेस बर्ड है। स्मॉलेस्ट बर्ड नहीं बोला मैंने, स्मॉलेस्ट फ्लाइटलेस बर्ड है ये। फाइन। एक और एग्जांपल फ्लाइटलेस बर्ड का लास्ट ले लेते हैं हम, that is Dromius, है ना, देखा भी होगा इसने। ये आपका एमू जो होता है उसे कहते हैं हम ड्रोमियस, और ड्रोमियस ये एमू जो है आपने देखा होगा जू वगैरह में बहुत कॉमनली रखते हैं इसको। तो क्या है कि धीरे धीरे अब हम लोग पोल्ट्री बर्ड की तरह यूज़ करने लग गए हैं। कई जगह पर एमू को as a poultry bird use करते हैं और इसको मारा भी जाता है, खाया भी जाता है। तो ये हमारे पास टोटल सिक्स बर्ड्स हो गई है बच्चों, ये सारी की सारी फ्लाइटलेस बर्ड्स है। नहीं छः नहीं है हमारे पास, तीन। पेंगुइन को तो एक्वेटिक बर्ड में लिया है, ऑब्वियसली वो भी फ्लाइटलेस बर्ड है, पर ये हमारे पास यहाँ मेजर बर्ड्स हो गई, Struthio, rhea, American ostrich, Apteryx, kiwi हो गया और ड्रोमियस। तो ये चार मैंने फ्लाइटलेस बर्ड लिए। पांचवी एप्टिनोडाइटिस एक्वेटिक बर्ड है जो एंटार्क्टिका में मिलती है, देखा ही होगा आपने ना, बड़े क्यूट से लगते हैं। और एक हमने एग्जाम्पल इनिशियली लिया है आर्कियोप्टेरिक्स, ये फॉसिल बर्ड है ना, connecting link between reptiles and birds, ये हमारे पास एक्सटिंक्ट हो चुकी है। अब हम लेते हैं जो मॉडर्न फ्लाइंग बर्ड्स है उनके एग्जाम्पल। मॉडर्न फ्लाइंग बर्ड्स के एग्जाम्पल ले लेते हैं कुछ, याद रखने ही पड़ेंगे इनके सभी के नाम। सबसे पहले हमारा इंडिया का जो नेशनल बर्ड है उसके बारे में बात करें, दैट इज़ पेवो क्रिस्टेटस। बताने की ज़रूरत नहीं है, ये पिकॉक हो गया। पेवो क्रिस्टेटस इसका साइंटिफिक नेम है, याद करना ही है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। दूसरा हो गया सिटेकुला। सिटेकुला बच्चों जो हमारा पैरट होता है उसे कहते हैं सिटेकुला। तीसरा एक एग्जाम्पल ले लें यहाँ, कोलंबा। ये हमारा पीजन जो है उसको कहते हैं कोलंबा पीजन। और एक हमारे जो हाउस स्पेरो होती है, छोटी सी चिड़िया जो घरों में हमारे साथ रहती है, उसको हम पेसर डोमेस्टिकस कहते हैं, Passer domesticus, house sparrow. Fine बच्चों, एक और एग्जाम्पल लें, कॉर्वस स्प्लेंडेंस होता है, ठीक है, आप इतना काफ़ी है, इतना ही याद रख लें। ये हमारा जो कौवा होता है क्रो, इसमें सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म नहीं है, मेल फीमेल में आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हो, क्रो। और एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लास्ट, दैट इज नियोफ्रॉन। ये हमारे वल्चर को कहते हैं। तो करेक्ट बच्चों, छह बर्ड्स के मैंने एग्जाम्पल यहाँ लिखे हैं और ये आपको यूँ के यूँ याद रखने हैं, कोई एक्सक्यूज़ इसमें नहीं रहेगा। There is a huge list of examples, लेकिन मैंने छांट के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बर्ड्स हैं उनको मैंने यहाँ लिया है, सेलेक्ट किया है। पेवोक्रिस्टेटस पिकॉक हो गया, सिटेकुला पैरट हो गया हमारा, कोलंबा पिजन हो गया, पेसर डोमेस्टिकस हाउस स्पैरो हो गई। डोमेस्टिकस क्यों लगाई? क्योंकि हमारी डोमेस्टिक बर्ड एक तरह से हमारे साथ ही रहती है। कॉर्वस क्रो को कहते हैं और नियोफ्रॉन वल्चर को कहते हैं। तो छह एग्जाम्पल ये हैं। चार एग्जाम्पल मैंने फ्लाइटलेस बर्ड के लिए हैं। स्ट्रूथियो हो गया, रिया अमेरिकन ऑस्ट्रिच, एप्टेरिक्स कीवी को कहते हैं और ड्रोमियस एमू को कहते हैं। और एक सबसे पहले फॉसिल बर्ड का एग्जाम्पल और हमने डिस्कस किया। तो इस तरह से हमारा बेटा क्लास एवीज जो है वो कंप्लीट होती है विथ ऑल एग्जाम्पल्स।